C language सीखने के लिए हमारे चानल Learn Coding को सब्सक्राइब करें हाई फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा नल पॉंटर क्या होता है तो यह हमारा पॉंटर का टाइप 2 है लास्ट लेक्चर में मैंने टाइप 1 वोईड पॉंटर के बारे में आपसे डिसक्रस किया था तो इस वीडियो में सबसे पहले हम जानेंगे नल पॉंटर क्या होता है उसके बास नल पॉंटर का सिंटेक्स और एक एक्जामपल प्रोराम बना के मैं आपको समझाऊंगा नल वाल्यू इत ताम व पॉंटर बारे मोंटर डिकलेशन इसकोड नल पॉंटर नल पॉंटर हम उस पॉंटर को कहते हैं जिससे आप डिकलेर करते समय ही मतलब बनाते समय ही नल वैलू से एसाइन कर दिजिए उसमें नल वैलू इनिसिलाइस कर दिजिए उसी को हम कहते हैं नल पॉंटर यहां पर एक और पॉंट होता है नल पॉंटर जो कि बहुत ही important है दनल पॉंटर that doesn't point that does not point to any memory location memory location जिस्वी pointer को हम null से initialize कर देते हैं declaration के time वो pointer हमारा null pointer होता है इसलिए null pointer का कोई memory location नहीं होता है यह किसी memory location को point नहीं करता है ठीक है तो चलिए मैं syntax आपको बता रहा हूं null pointer का simple syntax है सबसे पहले आपको data type लिखना है उसके बाद value at address operator और variable का name जो भी आप pointer variable का name देना चाहते हैं और declaration के time ही आपको नल value इसमें इसलाइस करनी है यहां पर लिख दीजें equals to के बाद नल यह हो गया हमारा नल pointer का simple सा syntax तो यह जो आपको नल दिख रहा है नल एक macro है ठीक है इसे हम macro कहते हैं जो की पहले ही predefined है studio.shader file में तो यह किस तरह से defined है उसे लिखते है तो macro हमारा has defined से declare होता है और null null ठीक है और इसकी एक initial value दी गई है 0 यह सारा चीज studio.shader file में predefined है तो जब आप null pointer बनाओगे और pointer को print करेंगे तो आपको 0 result आएगा क्योंकि null का predefined value macro में 0 दिया गिया है तो चलिए अब हम simple सा program बना लेते हैं null pointer का मैं अपने computer screen पर आ गया हूँ तो यहाँ पर मैं आपको null pointer का एक simple सा program बना के दिखाऊंगा तो चलिए सबसे पहले हम null pointer बना लेते हैं तो उसके लिए आप पहले data type लिखे तो मैं int लिख रहा हूँ और एक pointer बनाने के लिए हम value at address operator यूज़ कर रहें और variable का name मैं पी दे रहा हूँ और declaration के time ही अगर मैं इसमें value null assign कर दूँ तो यही हो गया हमारा null pointer जैसे ही मैंने इसमें null value assign कर दिया अब यह pointer किसी memory location को point नहीं करेगा ठीक है तो यह हमारा pointer बन चुका है null pointer अब हम क्या कर रहें अब simply हम इसे print कराके देख रहें कि क्या output आता है तो printf function में हम क्या करेंगे %d use करेंगे format string integer value के लिए और p को print कराएंगे ठीक है get ch function यूज़ कर रहे हैं screen holding के लिए और clr hcrv यूज़ कर दे रहा हूं थाकि console clear रहे है तो अब code को save करते हैं और run कराते हैं तो आप देखिए यहाँ पे 0 output आया है जैसा कि मैंने आपको समझाया था कि जो हमारा null होता है वो एक predefined macro है ठीक है जिसका meaning studio.hder file में पहले ही defined है और इसका default value 0 set किया गया है तो null pointer एक तरह से आप कैसे कह सकते हैं कि यह 0th memory location को point करता है जो हमें output में अभी मिला तो यह हमारा simple सा program था null pointer का अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like कर दीजे, share कर दीजे, channel पे नहे हैं तो subscribe कर दीजे